मोर मयारुक देश के रहवैया हो, जोहार। मन की बात ह बछर 2020 म अपन आधा जात्रा अब पूरा कर ले हे। ए दौरान म हमन कइयों विषय ऊपर गोठ करेन। स्वाभाविक हे कि जेन वैश्विक महामारी आइस, मानव जाति ऊपर जेन संकट आइस, ओखर ऊपर हमर गोठ बात कुछ ज्यादा होइस। फिर ए दिन मैं देखत हंव, सरलग लोगन म एक विषय ऊपर चर्चा होवत हे कि आखिर ए बछर कब पहाही। कोनो ला फोन घलो करत हे त गोठ बात इही विषय ले शुरू होवत हे कि ये बछर जल्दी काबर नइ बीतत हे। कोनो लिखे हे, संगवारी ले बात करत हंव, कहत हे कि ये बछर बने नइ हे। कोनो कहत हे 2020 शुभ नइ हे। खाली लोगन यही चाहथें कि कोनो रकम ले ये बछर जल्दी ले पहा जाए। संगवारी हो, कभू कभू मैं सोचथंव कि ऐसे काबर होवत हे। हो सकत हे ऐसे गोठ बात के कुछु कारण घलो हो। छह सात महीना पाछू ये हम कहाँ जानत रहेन कि कोरोना जैसे संकट आही अउ ओखर विरुद्ध ये लड़ाई अतेक लंबा चलही। ये संकट तो बने छुए हे। ऊपर ले देश में रोज नवा चुनौती आघू आवत जात हे। अभी कुछ दिन पाछू देश के पूर्वी छोर म अम्फान चक्रवात आइस, तब पश्चिमी छोर म निसर्ग चक्रवात आइस। कतको राज्य म हमर किसान भाई बहिनी टिड्डी दल के हमला ले परेशान हवंय। अउ कुछु नहीं त देश के कइयों हिस्सा म नान नान भूकंप रुके के नाव नहीं लेवत हे। अउ ये सब के बीच हमर कुछ पड़ोसी मन कोति ले जेन होवत हे, देश वो चुनौती मन ले घलो निपटत हे। सिरतोन म एके संग अतेक आपदा, ये स्तर के आपदा बहुत कम देखे सुने ला मिलथे। हालत त ये हो गे हे कि कोनो नान नान घटना घलो होवत हे त लोगन ओला घलो एक चुनौती मन संग जोर के देखत हे। संगवारी हो, मुसीबत आथे, संकट आथे, फिर सवाल यही है कि का ये आपदा के चलत हमन ला बछर 2020 ला खराब मान लेना चाहिए? का पहली के छह महीना जैसे बीतिस ओखर चलत ये मान लेना कि पूरा बछर ऐसने है, का ये सोचना सही है?
जी नहीं, मोर मयारुक देश के रहवैया हो, खचित नहीं। एके बच्छर म एक चुनौती आए, चाहे 50 चुनौती आए, संख्या कम ज्यादा होए ले वो बछर खराब नइ होवय। भारत के इतिहास आपदा अउ चुनौती ऊपर जीत पाके अउ ज्यादा निखर के निकले के रहे हे। सैकड़ों बछर तक आने-आने आक्रांता मन भारत ऊपर हमला करिन, ओला संकट म डारिन। लोगन ला लगत रहिस कि भारत के बनावटिच नष्ट हो जाही, भारत के संस्कृति खत्म हो जाही। फेर ए संकट मन ले भारत अउ भव्य बन के आघू आइस। संगवारी हो, हमर इहाँ कहे जाथे, सृजन शाश्वत हे, सृजन सरलग हे। मोला एक गीत के कुछ पंक्ति सुरता आवत हे। ये कल कल छल छल बहती, क्या कहती गंगा धारा, युग युग से बहता आता, ये पुण्य प्रवाह हमारा। ए गीत म आघू आथे, क्या उसको रोक सकेंगे, मिटने वाले मिट जाएं, कंकड़ पत्थर की हस्ती क्या बाधा बनकर आए। भारत म घलो जिहां एक कोति ले बड़का बड़का संकट आवत गइस, उहें जम्मो बाधा मन ल दूर करत अनेकों सिरजन घलो होइस। नवा साहित्य रचे गइस, नवा अनुसंधान होइस, नवा सिद्धांत गढ़े गइस। माने संकट म घलो हर क्षेत्र म सिरजन के प्रक्रिया जारी रहिस अउ हमर संस्कृति फलत फूलत गइस, देश आघू बढ़त गइस। भारत ह हमेशा संकट ल सफलता के निसैनी म बदले हे। इही भावना के संग हमन ल आज घलो ये जम्मो संकट के बीच आघू बढ़त रहना हवय। आज घलो इही विचार ले आघू बढ़बो, 130 करोड़ देशवासी आघू बढ़ही, त इही बच्छर देश खातिर नवा कीर्तिमान बनाए वाला बच्छर सिद्ध होही। इही बच्छर म देश नवा लक्ष्य पाही, नवा उड़ान भरही, नवा ऊंचाई ल छूही। मोला पूरा विश्वास 130 करोड़ देशवासी के शक्ति ऊपर हवय, आप जम्मो मन के ऊपर हवय, ए देश के महान परंपरा ऊपर हवय। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, संकट चाहे जतका बड़े होवय, भारत के संस्कार निस्वार्थ भाव ले सेवा के प्रेरणा देथे। भारत ह जेन रकम ले कठिन बखत म दुनिया के सहायता करिस, वो ह आज शांति अउ विकास म भारत के भूमिका ल अउ मजबूत करे हे। दुनिया ह ए दौरान भारत के विश्व बंधुत्व के भावना ला घलो महसूस करे हे अउ एखरे संग दुनिया ह अपन संप्रभुता अउ सीमा के रक्षा करे बर भारत के शक्ति अउ भारत के इच्छा शक्ति ला घलो देखे हे। लद्दाख म भारत के भूमि ऊपर आंखी उठा के देखइया मन ला करारा जवाब मिले हे। भारत मित्रता निभाना जानथे, त आंखी में आंखी डार के देखना अउ उचित जवाब देना घलो जानथे। हमर वीर सैनिक मन दिखाए हें कि वो मन कभू मां भारती के गौरव ऊपर आंच नइ आवन देही। संगवारी हो, लद्दाख म हमर जेन वीर जवान शहीद होइन, उनखर शौर्य ला जम्मो देश नमन करत हे, श्रद्धांजलि देवत हे। जम्मो देश उनखर कृतज्ञ हे, उनखर आघू नतमस्तक हे। ये साथी मन के परिवार कस हर भारतीय उनला खोए के पीड़ा घलो अनुभव करत हे। अपन वीर सपूत मन के बलिदान म उनखर परिजन मन म गरब के जेन भावना हे, देश खातिर जेन जज्बा हे, इही ह देश के शक्ति हवय। आप मन देखे होहू, जिनखर बेटा शहीद होइस, वो दाई ददा अपन दूसरा बेटा ला घलो, घर के दूसरा लइका मन ला घलो सेना म भेजे के बात करत हे। बिहार के रहवैया शहीद कुंदन कुमार के ददा के बोल कान म गूंजत हे। वो मन कहत रहिन, अपन पोता ला घलो देश के रक्षा खातिर सेना म भेजहूं। इही हौसला हर शहीद परिवार के हवय। सिरतोन म ये परिजन मन के त्याग पूजनीय हे। भारत माता के रक्षा के जिन संकल्प ले हमर जवान मन बलिदान देन, उही संकल्प ला हमन ला घलो जिंदगी के ध्येय बनाना हे। हर देशवासी ला बनाना हे। हमर हर प्रयास इही दिशा म होना चाही, जेखर ले सीमा के रक्षा खातिर देश के ताकत बाढ़े, देश अउ अधिक सक्षम बनय, देश आत्मनिर्भर बनय। इही हमर शहीद मन ल सच्चा श्रद्धांजलि घलो होही। मोला असम के रजनी जी मन लिखे हें, उनमन पूर्वी लद्दाख म जेन कुछ होइस, वो देखे के बाद एक प्रण लीन। प्रण ये कि वो मन खाली स्थानीय जिनिस बिसाही, अतकेच नहीं, लोकल खातिर वोकल घलो होही। अइसने संदेशा मोला देश के हर कोना ले आवत हे। बहुत अकन लोगन मोला पाती लिख के बतावत हें कि वो मन ए कोती बढ़ चले हें। इही रकम तमिलनाडु के मदुरई ले मोहन रामामूर्ति जी मन लिखे हें कि वो मन भारत ल रक्षा क्षेत्र म आत्मनिर्भर बनत देखना चाहत हें। संगवारी हो, आजादी के पहिली हमर देश रक्षा क्षेत्र म दुनिया के कइयों देश ले आघू रहिस। हमर यहाँ अनेकों आयुध कारखाना रहिस। वो बखत कइयों देश जेन हमन ले बहुत पछुआए रहिन, वो मन आज हमर ले आघू निकल गे हें। आजादी के बाद रक्षा क्षेत्र म हमन ला जेन प्रयास करना रहिस, हमन ला अपन जुन्ना अनुभव के जेन लाभ उठाना रहिस, हम ओखर लाभ नहीं उठा पाएन। फिर आज रक्षा क्षेत्र म, तकनीक के क्षेत्र म भारत आगू बढ़े के सरलग प्रयास करत हे। भारत आत्मनिर्भरता कोति कदम बढ़ावत हे। संगवारी हो, कोनो भी मिशन पीपुल्स पार्टिसिपेशन, जन भागीदारी के बिना पूरा नहीं हो सके, सफल नहीं हो सके। इही पाए के आत्मनिर्भर भारत के दिशा में एक नागरिक के रूप में हम जम्मो मन के संकल्प, समर्पण और सहयोग बहुत जरूरी हवय, अनिवार्य हवय। आप मन लोकल बिसाहू, लोकल खातिर वोकल होहू, त समझव आप मन देश ल मजबूत करे म अपन भूमिका निभावत हव। ये घलो एक रकम के देश सेवा हवय। आप मन कोनो भी व्यवसाय म हो, हरेक जगह देश सेवा के बहुत संभावना होथे। देश के जरूरत ला समझत हुए जेन काम करथन, उही देश के सेवा होथे। आपके यही सेवा देश ला कहूं न कहूं मजबूत घलो करथे। अउ हमन ला ये घलो सुरता रखना है, हमर देश जतका मजबूत होही, दुनिया में शांति के संभावना घलो ओतकेच मजबूत होही। हमर यहाँ कहे जाथे, विद्या विवादाय धनम मदाय, शक्ति परेशां परिपीड़नाय, खलस्य साधोः विपरीतम एतत्, ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। माने अगर स्वभाव ले दुष्ट हे त विद्या के प्रयोग मनखे विवाद मा, धन के प्रयोग घमंड मा और ताकत के प्रयोग दूसरा मनखे ला तकलीफ दे मा करथे। फिर सज्जन के विद्या ज्ञान खातिर, धन मदद खातिर और ताकत रक्षा करे खातिर उपयोग होथे। भारत ह अपन ताकत हमेशा यही भावना के संग उपयोग करे हे। भारत के संकल्प हे भारत के स्वाभिमान और संप्रभुता के रक्षा। भारत के लक्ष्य है आत्मनिर्भर भारत। भारत के परंपरा है भरोसा, मित्रता। भारत के भाव है बंधुता। हम यही आदर्श के संग आगू बढ़त रहिबो। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कोरोना के संकट काल में देश लॉकडाउन ले बाहर निकल आए हे। अब हम अनलॉक के दौर में हन।
अनलॉक के ये बखत म दू बात ऊपर केंद्रित रहना हे, कोरोना ला हराना अउ अर्थव्यवस्था ला मजबूत बनाना, वोला ताकत देना। संगवारी हो, लॉकडाउन ले ज्यादा सतर्कता हमन ला अनलॉक के समय बरतना हे। आप मन के सतर्कता आप मन ला कोरोना ले बचाही। ये बात ला हमेशा सुरता रखव कि अगर आप मन मास्क नइ पहिरहू, दू गज के दूरी के पालन नइ करहू या फिर दूसरा जरूरी सावधानी नइ बरतहू, त आप मन अपने संगे संग दूसरा ला घलो खतरा म डालत हव, खास तौर म घर के लइका अउ सियान मन ला। इही पाय के जम्मो देशवासी मन ले मोर निवेदन हे, अउ ये निवेदन मैं बार बार करत हौं, अउ मोर निवेदन हे कि आप मन लापरवाही झन बरतव, अपन घलो ख्याल रखव अउ दूसरा के घलो। संगवारी हो, अनलॉक के ये दौर म बहुत से ऐसे जिनिस घलो अनलॉक होवत हे, जेमे भारत दशकों ले बंधे रहिस। कई बछर ले हमर खनन क्षेत्र लॉकडाउन म रहिस। व्यावसायिक नीलामी ला मंजूर दे के एक निर्णय ह स्थिति ला पूरा बदल देइस। कुछ दिन पाछू अंतरिक्ष क्षेत्र म ऐतिहासिक सुधार करे गइस। ए सुधार के माध्यम ले कइयों बछर ले लॉकडाउन म जकड़े ये क्षेत्र ला आजादी मिलिस। एखर ले आत्मनिर्भर भारत के अभियान ला न केवल गति मिलही, फेर देश तकनीक म घलो आधुनिक बनही। अपन कृषि क्षेत्र ला देखबो त ये क्षेत्र म घलो बहुत अक जिनिस कइयों दशक ले लॉकडाउन म फंसे रहिस। ये क्षेत्र ला घलो अब अनलॉक कर दे गे हे। एखर ले जिहां एक कोति किसान मन ला अपन फसल कहूं भी कोनो ला भी बेचे के आजादी मिले हे, उहें दूसर कोति उन मन ला ज्यादा ऋण मिलना घलो सुनिश्चित होए हे। ऐसे अनेकों क्षेत्र हे जिहां हमर देश ये जम्मो संकट के बीच ऐतिहासिक निर्णय लेके विकास के नवा रद्दा खोलत हे। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, हर महीना हम ऐसे खबर पढ़थन अउ देखथन जेन हमला भावुक कर देथे। ये हमन ला ये बात के सुरता कराथे कि कैसे हर भारतीय एक दूसर के सहायता खातिर तुकतुकाए हे। वो जेन कुछ कर सकत हे ओला करे म जुटे हे। अरुणाचल प्रदेश के एक अइसनेच प्रेरक कहानी मोला मीडिया म पढ़े ला मिलिस। इहाँ सियांग जिला के मिरेम गांव ह वो अनोखा काम कर दिखाए हे जेन समूचा भारत खातिर एक उदाहरण बन गे हे। ये गांव के कइयों लोगन बाहिर रही के नौकरी करथें। गांव वाला मन देखिन कि कोरोना महामारी के बखत ये जम्मो मनखे अपन गांव डहर लहुटत हें। ऐसे म गांव वाला मन पहिली ले गांव के बाहिर क्वारंटीन के व्यवस्था करे के फैसला करिन। उनमन आपस म मिलके गांव के कुछ दुरिहा म चौदह अस्थायी झोपड़ी बना देन अउ ये तय करिन कि जब गांव वाला मन लहुट के आही त उनमन ल इही झोपड़ी म कुछ दिन क्वारंटीन म रखे जाही। ए झोपड़ी म शौचालय, बिजली पानी समेत दैनिक जरूरत के हर सुविधा उपलब्ध कराए गईस। स्वाभाविक है, मेरेम गांव के लोगन मन के ये सामूहिक प्रयास और जागरूकता ह सबके ध्यान अपन कोति आकर्षित करिस। संगवारी हो, हमर यहाँ कहे जाथे, स्वभावम न जहाति एव साधु आपद्रतोपि सन, कर्पूरः पावक स्पृष्टः सौरभम लभते तराम। माने जैसे कपूर आगी म तीप के घलो अपन सुगंध नहीं छोड़े, वैसने बने मनखे आपदा म घलो अपन गुण, अपन स्वभाव नहीं छोड़े। आज हमर देश के जेन श्रम शक्ति है, जेन श्रमिक साथी हैं, वो मन घलो एकर जियत जागत उदाहरण हैं। आप मन देखव, ए दिन हमर प्रवासी श्रमिक मन के ऐसे कतको कहनी आवत हे जेन जम्मो देश ल प्रेरणा देवत हे। यूपी के बाराबंकी म गांव लहुट के आए मजूर मन कल्याणी नदी के प्राकृतिक स्वरूप ल लहुटाए खातिर काम शुरू कर देन। नदी के उद्धार होवत देख तीर तखार के किसान, तीर तखार के लोगन घलो उत्साहित हैं। गांव म आए के बाद क्वारंटीन सेंटर म रहत, आइसोलेशन सेंटर म रहत हमर श्रमिक संगवारी मन जेन रकम अपन कौशल के उपयोग करत अपन तीर तखार के स्थिति ला बदले हैं, वो अद्भुत है। फिर संगवारी हो, ऐसे कतको किस्सा कहानी देश के लाखों गांव के हे जेन हमर तक नहीं पहुंच पाए हे। जैसे हमर देश के स्वभाव है, मोला विश्वास है संगवारी हो कि आप मन के गांव म घलो, आपके तीर तखार म घलो ऐसे अनेक घटना घटे होही। अगर आपके ध्यान म ऐसे बात आए हे त आप मन ऐसे प्रेरक घटना ला मोला खचित लिखाओ। संकट के ये बखत म ये सकारात्मक घटना, ये कहनी मन दूसर ला घलो प्रेरणा देही।
मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कोरोना वायरस ह निश्चित रूप ले हमर जिंदगी जिए के तरीका म बदलाव लाए हे। मैं लंदन ले प्रकाशित फाइनेंशियल टाइम्स म एक बहुते दिलचस्प लेख पढ़त रहेंव। ओमे लिखे रहिस कि कोरोना काल म अदरक, हल्दी समेत दूसर मसाला के मांग एशिया के अलावा अमेरिका तको म घलो बाढ़ गे हे। जम्मो दुनिया के ध्यान ये बखत अपन प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए ऊपर हे अउ प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाए वाला ये जिनिस मन के नाता हमर देश ले हे। हमन ला एखर खासियत विश्व के लोगन मन ला ऐसे सहज अउ सरल भाखा म बताना चाही, जेखर ले वो मन सुभित्ता ले समझ सकंय अउ हम एक स्वस्थ ग्रह बनाए म अपन योगदान दे सकन। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, कोरोना जैसे संकट नहीं आए होतिस त शायद जिंदगी का हे, जिंदगी काबर हे, जिंदगी कैसे हे, हमन ला ये सुरता म नहीं आतिस। कईयों लोगन इही कारण मानसिक तनाव म जियत हें, त दूसर कोती लोगन मन मोर संग ये घलो साझा करे हें कि कैसे लॉकडाउन के दौरान खुशी के नान नान पक्ष घलो उनमन जिंदगी म खोज ले हें। कईयों लोगन मोला पारंपरिक घर के भीतरी खेले जाने वाला खेल अउ जम्मो परिवार संग ओखर आनंद ले के अनुभव भेजे हें। संगवारी हो, हमर देश म पारंपरिक खेल के बहुते समृद्ध विरासत हे। जैसे आप मन एक खेल के नाम सुने होहू, पचीसी। ये खेल तमिलनाडु म पल्लानगुली, कर्नाटक म अलीगुली मणे अउ आंध्र प्रदेश म वामन गुंटलू के नाव ले खेले जाथे। ये एक रकम के रणनीतिक खेल हे, जेमे एक बोर्ड के उपयोग करे जाथे। एमे कईयों खांचा होथे, जेमे रखाए गोली या बीजा ला खिलाड़ी मन ला पकड़ना होथे। कहे जाथे कि ये खेल दक्षिण भारत ले दक्षिण पूर्व एशिया अउ फिर दुनिया म फैले हे। संगवारी हो, आज हर लइका सांप सीढ़ी के खेल के बारे म जानथे। फिर का आप मन ला पता है कि ये घलो एक भारतीय पारंपरिक खेल के रूप है, जेला मोक्ष पाटम या परम पदम कहे जाथे। हमर यहाँ एक अउ पारंपरिक खेल रहे हे, गुट्टा। सियान मन घलो गुट्टा खेलथे अउ लइका मन घलो। बस एके आकार के पांच नानुक पथरा उठाइस अउ आप मन गुट्टा खेले खातिर तियार। एक पथरा हवा म उछालव अउ जब तक वो पथरा हवा म हे, आप मन ल भुइयां म रखाए बांचे पथरा उठाए ल होथे। आम तौर म हमर इहां घर के भीतरी खेल म कोनो बड़े साधन के जरूरत नइ पड़य। कोनो एक खड़िया या पथरा ले आथे, ओखर ले भुइयां म कुछ लकीर खींच देथे अउ फेर खेल शुरू हो जाथे। जेन खेल म पासा के जरूरत पड़थे, कौड़ी ले या इमली के बीजा ले घलो काम चल सकत हे। संगवारी हो, मोला मालूम हे, आज जब मैं ये गोठ करत हंव, त कतको मनखे अपन नानपन म लहुट गे होही। कतको झन ल अपन नानपन के दिन के सुरता आगे होही। मैं इही कहूं कि आप मन वो दिन ल काबर भुलाए हवव? ए खेल मन ल आप मन काबर भुलाए हवव? मोर घर के नाना नानी, दादा दादी, घर के सियान मन ले आग्रह हे कि नवा पीढ़ी म ये खेल मन ला आप मन अगर स्थानांतरित नइ करहू, त कोन करही? जब ऑनलाइन पढ़ाई के बात आवत हे, त संतुलन बनाए खातिर, ऑनलाइन खेल ले मुक्ति पाए खातिर घलो हमन ल अइसे करना होही। हमर युवा पीढ़ी मन बर घलो, हमर स्टार्टअप खातिर घलो इहां एक नवा मौका हे अउ मजबूत मौका हे। हम भारत के पारंपरिक घर भीतरी खेल मन ल नवा अउ आकर्षक रूप म प्रस्तुत करन। एखर ले जुड़े जिनिस ल जुटाए वाला, सप्लाई करे वाला स्टार्टअप बहुत लोकप्रिय हो जाही। अउ हमन ल ये घलो सुरता रखना हे, हमर भारतीय खेल घलो लोकल हे, अउ हम लोकल खातिर वोकल होए के प्रण पहिली ले चुके हन। अउ मोर बाल सखा संगवारी, हर घर के लइका, मोर नान्हे संगवारी मन ले घलो आज मैं एक विशेष आग्रह करत हंव। लइका हो, आप मन मोर आग्रह मानहू? देखव, मोर आग्रह हे कि मैं जेन कहत हंव, आप मन खचित करव। एक काम करव, जब चिटको बखत मिलय, त दाई ददा ले पूछ के मोबाइल उठावव अउ अपन दादा दादी, नाना नानी या घर म जेन भी सियान हे, ओखर साक्षात्कार रिकॉर्ड करव, अपन मोबाइल फोन म रिकॉर्ड करव। जइसे आप मन टीवी म देखे हवव ना, कइसे पत्रकार मन साक्षात्कार करथें, बस वइसनेच साक्षात्कार आप मन करव। अउ आप मन उन मन ले का सवाल करहू? मैं आप मन ला सुझाव देवत हवं। आप मन उन मन ले पूछव कि नानपन में उनखर रहन सहन कइसे रहिस, वो मन कोन कोन से खेल खेलत रहिन, कभू कभू नाटक देखे बर जावत रहिन, सिनेमा देखे बर जावत रहिन, कभू छुट्टी म ममा के घर जावत रहिन, कभू खेत खलिहान म जावत रहिन, तिहार कइसे मनावत रहिन। बहुत अक बात आप उन मन ले पूछ सकत हव। उन मन ला घलो चालीस पचास बछर, साठ बछर जुन्ना अपन जिंदगी म जाय म बहुत आनंद देही। अउ आप मन खातिर चालीस पचास बछर पहिली के हिंदुस्तान कइसे रहिस, आप जिहां रहिथव वो इलाका कइसे रहिस, उहां परिसर कइसे रहिस, लोगन के तौर तरीका का रहिस, जम्मो जिनिस बहुत आसानी ले आप मन ला सीखे बर मिलही, जाने बर मिलही। अउ आप देखव, आप मन ला बहुत मजा आही। अउ परिवार खातिर एक बहुते अमूल्य खजाना, एक अच्छा वीडियो एल्बम घलो बन जाही। संगवारी हो, ये सत्य है, आत्मकथा या जीवनी, ऑटोबायोग्राफी या बायोग्राफी इतिहास के सच्चाई के नजीक जाए बर बहुते उपयोगी माध्यम होथे। आप घलो अपन बड़े सियान ले बात करहू त उनखर बखत के बात ल, उनखर नानपन, उनखर जवानी के बात मन ल अउ आसानी ले समझ पाहू। ये अच्छा मौका है कि सियान घलो अपन नानपन के बारे म, वो दौर के बारे म अपन घर के लइका मन ल बतावंय। संगवारी हो, देश के एक बड़का हिस्सा म अब मानसून पहुंच चुके हे। ये पइत बरसा ल लेके मौसम विज्ञानी घलो बहुत उत्साहित हैं, बहुत उम्मीद जतावत हैं। बरसा अच्छा होही त हमर किसान मन के फसल अच्छा होही, वातावरण घलो हरा भरा होही। बरसा के मौसम म प्रकृति घलो जैसे खुद ल पुनर्जीवित कर लेथे। मनखे प्राकृतिक संसाधन के जतका दोहन करत हे, प्रकृति एक रकम ले बारिश के बखत ओखर भरपाई करथे, रिफिलिंग करथे। फिर ये रिफिलिंग तभे हो सकत हे जब हम घलो एमे अपन धरती महतारी के साथ देवन, अपन दायित्व निभावन। हमर कोती ले करे गे नानुक प्रयास प्रकृति ला, पर्यावरण ला बहुत मदद करथे। हमर कईयों देशवासी मन त एमे बहुत बड़े काम करत हे। कर्नाटक के मंडावली म एक अस्सी पचासी बछर के सियान हे, कामे गौड़ा। कामे गौड़ा जी एक साधारण किसान हैं, फिर उनखर व्यक्तित्व बहुत असाधारण हे। उनमन एक ऐसे काम किए हैं कि कोनो भी आश्चर्य म पड़ जाही। अस्सी पचासी बछर के कामे गौड़ा जी अपन जानवर मन ला चराथें, फिर संगे संग उनमन अपन क्षेत्र म नवा तरिया बनाए के बीड़ा घलो उठाए हैं। वो मन अपन क्षेत्र म पानी के समस्या ला दुरिहा करना चाहत हें। इही पाय के जल संरक्षण के काम म नान नान तरिया बनाए के काम म जुटे हैं। आप हैरान होहू कि अस्सी पचासी बछर के कामे गौड़ा जी अब तक सोलह तरिया खोद चुके हैं अपन मेहनत ले, अपन परिश्रम ले। हो सकत है कि ये मन जिन तरिया बनाए हैं वो बहुत बड़े नहीं हैं, फिर उनखर ये प्रयास बहुत बड़े है। आज जम्मो क्षेत्र ला ये तरिया मन ले एक नवा जिंदगी मिले है। संगवारी हो, गुजरात के बड़ोदरा के घलो एक उदाहरण बहुत प्रेरक है। यहाँ जिला प्रशासन और स्थानीय लोगन मन मिलके एक रुचिकर मुहिम चलाइन। ये मुहिम के कारण आज बड़ोदरा में एक हजार स्कूल में रेन वाटर हार्वेस्टिंग होए लगे है। एक अनुमान है कि एखर चलत हर बछर औसतन करीबन 10 करोड़ लीटर पानी बेकार बोहाए ले बचाए जाथे। संगवारी हो, ये बरसात में प्रकृति के रक्षा खातिर, पर्यावरण के रक्षा खातिर हमन ला घलो कुछु इही रकम सोचे के, कुछु करे के पहल करना चाहिए। जैसे कईयों ठिया म गणेश चतुर्थी ला लेके तैयारी शुरू होवत हे। का ए पइत हम ये प्रयास कर सकत हन कि इको फ्रेंडली गणेश जी के मूर्ति बनावन अउ ओखर पूजा करन? का हम ऐसे मूर्ति के पूजा ले बच सकत हन जेन नदी और तरिया म विसर्जित करे के बाद पानी बर, पानी म रहवैया जीव जंतु बर संकट बन जाथे? मोला विश्वास है आप मन ऐसे खचित करहू और ये जम्मो बात के बीच हमन ला ये घलो ध्यान रखना है कि मानसून के मौसम म कईयों बीमारी घलो आथे। कोरोना काल म हमन ला एखर ले घलो बच के रहना है। आयुर्वेदिक औषधि, काढ़ा, गरम पानी, ये जम्मो के उपयोग करत रहाव, स्वस्थ रहाव। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, आज 28 जून के भारत अपन एक भूतपूर्व प्रधानमंत्री ला श्रद्धांजलि देवत हे। उनमन एक नाजुक दौर म देश के नेतृत्व करे रहिन। हमर ये पूर्व प्रधानमंत्री श्री पीवी नरसिम्हा राव जी के आज जन्म शताब्दी बछर के शुरुआत के दिन हे। जब हम पीवी नरसिम्हा राव जी के बारे म बात करथन, त स्वाभाविक रूप ले राजनेता के रूप म उनखर छवि हमर आगू म उभरथे। फेर ये घलो सच्चाई हे कि वो मन अनेक भाखा जानत रहिन, भारतीय अउ विदेशी भाखा बोल लेत रहिन। वो मन एक कोति भारतीय मूल्य म रचे बसे रहिन, त दूसर कोति उन मन ल पाश्चात्य साहित्य अउ विज्ञान के घलो ज्ञान रहिस। वो मन भारत के सबले अनुभवी नेता म एक रहिन। फेर उनखर जिंदगी के एक अउ पक्ष ये घलो हे अउ वो उल्लेखनीय हे, हमन ला घलो जानना चाही। संगवारी हो, नरसिम्हा राव जी अपन किशोरावस्था म स्वतंत्रता आंदोलन म सम्मिलित हो गे रहिन। जब हैदराबाद के निजाम वंदे मातरम गाए के अनुमति दे ल मना कर देइस, त उनखर विरुद्ध आंदोलन म उन मन घलो सक्रिय रूप ले हिस्सा ले रहिन। वो बखत उनखर उमर खाली सत्रह बछर रहिस। छोटे उमर ले श्रीमान नरसिम्हा राव अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाए म आघू रहिन। अपन आवाज बुलंद करे म कोनो कसर बाकी नहीं छोड़त रहिन। नरसिम्हा राव जी इतिहास ल घलो बने रकम ले समझत रहिन। बहुते साधारण पृष्ठभूमि ले उठ के उनखर आघू बढ़ना, शिक्षा ऊपर उनखर जोर, सीखे के उनखर प्रवृत्ति और ये सब के संग उनखर नेतृत्व क्षमता जम्मो कुछ स्मरणीय है। मोर आग्रह है कि नरसिम्हा राव जी के जन्म शताब्दी बछर म आप जम्मो मन उनखर जिंदगी और विचार के बारे म ज्यादा ले ज्यादा जाने के प्रयास करो। मैं एक घांव फेर उनला अपन श्रद्धांजलि अर्पित करत हूं। मोर मयारुक देश के रहवैया हो, ये पइत मन की बात म कइयों विषय ऊपर बात होइस। अवैया पारी जब हम मिलबो त कुछ नवा विषय ऊपर बात होही। आप मन अपन संदेशा, अपन अभिनव विचार मोला खचित पठोवत रहो। हम जम्मो मन मिलके आघू बढ़बो अउ अवैया दिन मन घलो अउ सकारात्मक होही। जैसे कि मैं आज शुरुआत में कहेंव, हम इही बछर माने 2020 म बने करबो, आघू बढ़बो अउ देश घलो नवा ऊंचाई ल छूही। मोला भरोसा है कि 2020 भारत ल ये दशक म एक नवा दिशा दे वाला बछर सिद्ध होही। इही भरोसा ल लेके आप मन घलो आघू बढ़व, स्वस्थ रहो, सकारात्मक रहो। इही शुभकामना के संग आप जम्मो मन ल बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।